नमस्कार मेरे नाम है देवान शुतिवारी और आप देख रहे हैं देव भूमी का लोग प्रिये चैनल लाइव उत्राखण किछा टोल प्लाजा से सराप के नशे में धुत होकर गुजर रहे पुलिस कर्मी ने टोल प्लाजा करमचारी पर हमला कर मार पीट कर दी हमलावर प्लाजा के केबिन में जागुसा और टोल करमचारी पर हमलावर हो गया आपको भी दिखाते हैं क्या है पूरा मामला तेस नंबर टी शोट पहना व्यक्ति टोल ना के पहुचा तो खुद को एसोजी वाला बता कर टोल ना काटने की बात कही जुस पर टोल करमचारी ने उससे आईडी दिखाने को कहा जो एक नियम है पर अपना काट दिखाने के बजाए नशे में डूबे पुलिस करमी ने इस बात पर टोल करमचारी की जम कर धुनाई कर दी आईडी कार्ड मांगने पर टोल पलाजा के दो करमचारीयों के साथ जम कर मार पीट करने वाले को लालपूर पुलिस चौकी ने पूरा सन्रक्षन दिया यहां तक की जगड़े की शिकायत पर आया ओन ड्यूटी सिपाही भी इस बिगड़ायल पुलिस वाले की गुंडा गर्दी का शिकार बन गया ड्यूटी पर तैनात सिपाही पर ही इसने हाथ उठाने से गुरेज नहीं किया सीसी टीवी में कैद हुई तस्वीर हैं खुद बखुद हकीकत बयान कर रही है यह साफ दिख रहा है कि किस तरह शराबी पुलिस कर्मी टककर पहलवान बना टोल कर्मी को पीट रहा है यहां तक की जगड़ा रोकने आया पुलिस वाले पर भी इसने हाथ उठा डाला इस बारे में मालूमात की तो पता चला की पवन जगडारू प्रवत्तिका है एसोजी में रहते हुए भी इसने कुछ हैसा किया था इसे कई बार लाइन हाजिर भी किया गया है इस मामले में हमने स्सप उधन सिंग नगर से भी प्रेशन किया मित्र पुलीस का जल्वा देखिए मामला रात ही रात निप्टा दिया गया पीडित पक्ष से कोई तहरीर नहीं गई बलकि लालपुर चौकी इंचार्ज ने तो घटना पर होने से भी इंकार कर दिया अब सवाल ये खड़ा होता है कि सारे मामले पर एडी जी अशोक कुमार क्या संग्यान लेते हैं और ठोस कारवाई निर्देशित करते हैं ताकि पूरे सूबे की जनता सुरक्षा का एसास कर सके लाइव उत्राखंड पर बने रहने के लिए बहुत बहुत धनिवाद देखते रहें लाइव उत्राखंड खबरे उत्राखंड उत्राखंड की हर खबर देखने के लिए सस्क्राइब करें लाइव उत्राखंड और बेल आइकन दबाना ना भूले